हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल और आज हमारे पास samsung का गैलेक्सी M51 जिसकी हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे कि 25,000 रुपीज़ पे करने के बाद में हम लोगों को मिलता है एक डिवाइस या सिर्फ और सिर्फ एक पावर बैंक। क्योंकि हाँ गाइस, इसमें 7000 mAh की बैटरी जो है samsung दे रहा है और samsung जो है मार्केटिंग भी इसी तरीके से कर रहा है कि यार इसमें 7000 दे दिया, 7000 दे दिया, 7000 mAh दे दिया, मॉन्स्टर है, मीनेस्ट मॉन्स्टर है, ये है, वो है, डायनासोर है, क्या क्या है, सब बोल के मार्केटिंग कर रहा है। और इसमें इन लोगों ने इतना बैटरी दे दिया कि बोला कि यार आप अपना फ़ोन तो चार्ज कर ही लो, साथ में साथ जो है अपने बगल वाले का फ़ोन भी चार्ज कर दो। तो इसमें हम लोगों को रिवर्स चार्जिंग जो है वो भी देखने को मिल जाती है। आपको बताना चाहता हूँ कि ये इंडियन सिम कार्ड के साथ में आता है, ये सिर्फ Indian Retail Unit है, तो आपको जो है एक दूसरा सिम कार्ड मतलब सिम कार्ड यूज़ करना पड़ेगा इंडियन का, और आपको 5 से 6 मिनट जो है बात करनी पड़ेगी, तब जाके ये आप इंटरनेशनल कॉल्स या इंटरनेशनल सिम जो है लगा सकते हैं। और हम लोगों के पास जो ये वेरिएंट है ये है इलेक्ट्रिक ब्लू 6 GB variant और 128 GB के साथ में आता है, जो कि बेस वेरिएंट है। और 29,000 इसमें MRP लिखा हुआ है, लेकिन मैंने इसे 25,000 वाया अमेजॉन इंडिया परचेस किया है। और आपको बताना चाहता हूँ कि इसे अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि हम लोगों को क्या ऑफर करता है samsung. तो ये बॉक्स जो ओपन कर रहे हैं और साइड में रख देते हैं बॉक्स को। तो सबसे पहला चीज़ जो है वो हम लोगों को पैम्पलेट्स वाला लीफलेट बॉक्स देखने को मिल जाता है, जो कि मेरा बॉक्स के अंदर में चला गया था, अपर बॉक्स के, जो कि हमेशा होता है। सबसे पहले ये डिवाइस है, सेकंड पार्ट हम लोग इस डिवाइस को हम लोग साइड में रख देते हैं और हम लोगों को यहाँ पे एक फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है 25 वाट का, जो कि USB type to USB type C है, जो कि अच्छी बात भी है, बुरी बात भी है, उसके बारे में आगे बात करेंगे। ऊपर में हम लोगों को फास्ट चार्जिंग का लोगो और टैग देखने को मिल जाता है और यहाँ पे हम लोगों को कुछ रेटिंग्स मिल जाते हैं which is 5 volts at 3 ampere। और हम लोगों का एक मिनट जूम कर देता हूँ, हाँ 3 और 9 वोल्ट्स एट 2.77 एम्पियर है। और ऐसे ही इन लोगों ने 25 वाट को अलग अलग कोड रेटिंग में डिवाइड करके दिया हुआ है, जिसको टोटल करेंगे तो आपको 25 what total देखने को मिलेगा। और एक बार केबल के लेंथ जो है चेक कर लेते हैं। ये हम लोगों को जैसे मैंने कहा USB type to USB type C है और केबल के जो लेंथ है वो शॉर्ट ही है, जैसे samsung देता है। तो इसमें कटौती उन्होंने की है जो हमेशा वो करते आ रहे हैं। अब इसमें प्रॉब्लम ये होगा कि यार ये टाइप C to type C आप दूसरा फ़ोन तो चार्ज कर सकते हैं, लेकिन जब आप PC में अपना लगाइएगा, सबके पास तो एप्पल आईपैड ये सब तो होता नहीं है, टाइप C वाला लैपटॉप तो होता नहीं है, तो उसमें ये थोड़ा दिक्कत देगा आपको जब भी आप कोई फ़ोटोज़ वीडियोज़ कुछ भी ट्रांसफ़र करना चाहेंगे तो। प्लास्टिक को ओपन करते हैं और लाइक ऑलवेज ये प्लास्टिक से कवर्ड है अपना डिवाइस। और यार ये तो बहुत हैवी है, डिवाइस काफ़ी हैवी है।
ऐसा मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था। अब बैक में हम लोगों को ग्लास्टिक मिल जाता है। ग्लास और प्लास्टिक का मिक्सचर है जो samsung देता है शाइनी करने के लिए, लेकिन ये बहुत ही बुरी बात है क्योंकि देखने में तो ये बहुत ज़्यादा शाइनी लग रहा है, ग्लास जैसा लग रहा है, लेकिन इसमें स्क्रैच बहुत ज़्यादा पड़ता है। मैंने फ़ोन को अनबॉक्स किया था और थोड़ा देर यूज़ किया था, उसी में कुछ स्क्रैचेस जो है पड़ गए थे। तो आपको फिजिकल ओवरव्यू दे देता हूँ। फिर हम लोग बात करते हैं स्क्रीन की, तो हम लोगों को राउंडेड कॉर्नर्स जो है चारों तरफ देखने को मिलते हैं, ईयरपीस मिल जाता है, हम लोगों को इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले मिल जाता है, जिसका इसका जो ये होल है पंच होल काफ़ी बड़ा है A51 के कंपेयर में, और मेरे ख्याल से नया डिवाइस में इतना बड़ा होल देना नहीं चाहिए। और हम लोगों को यहाँ पे 2.5D curve glass देखने को मिल जाता है साइड में, जो कि ज़्यादा कर्व नहीं है, बहुत ही कम है। और बात करते हैं तो हम लोगों को 6.7 इंच का यहाँ पे super AMOLED plus infinity O display देखने को मिल जाता है विथ 1080p resolution. और राइट साइड में अगर आप देखेंगे तो हम लोग को वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाते हैं जो कि प्लास्टिक बिल्ड के हैं। एक पावर ऑन ऑफ की मिल जाता है जो कि फिंगरप्रिंट इसके अंदर में ही दिया हुआ है, बहुत ही अटपटा जगह में। और टॉप में हम लोग को सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन माइक्रोफोन और प्लास्टिक देखने को मिल जाते हैं, जिसे मैं later part of the video में हटा दूंगा। बॉटम में मिल जाता है 3.5 mm का हेडफोन जैक, which is अच्छी बात है, देखने को मिल रहा है। और USB type C मिल जाता है, और हम लोगों को लाउड स्पीकर मिल जाता है और माइक्रोफोन मिल जाता है कॉल्स करने के समय हेल्प करने के लिए। और हम लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये जो लेफ्ट साइड में हम लोगों को सिम ट्रे मिल जाता है और कुछ प्लास्टिक और मिल जाते हैं जिसको मैं रिमूव करूँगा। एक बार दिखा देता हूँ आपको, ये जो है पैम्पलेट वाला बॉक्स अवेलेबल था, सबसे पहले यही ऊपर में रहता है, मेरा बॉक्स के अंदर में घुस गया था पता नहीं क्यों। और ये हम लोग का सिम इजेक्टर टूल है, इसमें कुछ वारंटी कार्ड्स और यूजलेस स्टफ जो पेपर लीफलेट्स रहते हैं वो सब थे। और चलिए इसको जो है जल्दी से ओपन करते हैं और देखते हैं। यहाँ पे हम लोगों को परफेक्ट जो है सिम 1 सिम 2 का स्लॉट और एक माइक्रो SD का स्लॉट जो है देखने को मिल जाता है। तो बात करते हैं बैक की, तो हम लोगों को samsung का यहाँ पे लोगो देखने को मिल जाता है, ग्लास्टिक बैक जैसे मैंने आपको कहा। और हम लोगों को क्वाड कैमरा सेटअप उस जिसका मतलब 4 कैमरास मिल जाते हैं, एक LED light मिल जाती है which is of single colour, white colour की ये लाइट है। और कैमरा की बात करें तो 64 मेगापिक्सल का हम लोगों को मेन कैमरा देखने को मिलता है एपर्चर 1.8 के साथ में। 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है एपर्चर 2.2 के साथ में। और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है एपर्चर 2.4 के साथ में। और 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है एपर्चर 2.4 के साथ में। और फ्रंट कैमरा का एपर्चर जो था 2.2 था। और बैक में आपको बताना चाहता हूँ कि ये है काफ़ी भारी और आपको ऐसा लगेगा कि आप ब्रिक हाथ में पकड़े हैं, लेकिन साइड में जो ये कॉर्नर्स दे देने की वजह से थोड़ा उतना आपको बॉक्स बॉक्स टाइप का ये नहीं लगेगा, थोड़ा सा ठीक लग रहा है पकड़ने में। और ये स्लिपरी तो थोड़ा सा है ही क्योंकि ये ग्लास्टिक ब्लैक की वजह से। और फ़ोन मैंने सेटअप कर लिया है। और फ्रंट की बात करें तो फ्रंट हम लोगों का जो है 32 मेगापिक्सल का जो है फ्रंट कैमरा था एपर्चर 2.2 के साथ में।
तो मैंने डिवाइस सेटअप कर लिया है और एक बार आपको बताना चाहता हूँ कि एक सॉफ्टवेयर अपडेट अवेलेबल था जिसको मैंने इंस्टॉल कर दिया 190 MB का। ये मतलब ब्राइटनेस सेंसर और इन सब चीज़ों के लिए कैमरा थोड़ा सा इंप्रूव किया है इन लोगों ने, और सिक्योरिटी जो है पैच लेवल इन लोगों ने अपडेट किया है। इसके साथ में ये आपको 190 MB का अपडेट जो है फ़ोन को स्टार्ट करते ही मिल जाएगा। फ़ोन अपडेट हो गया है और मैंने इसमें सिर्फ और सिर्फ अपना जो है जीमेल ID add कर दिया था और कुछ मैंने इसमें किया नहीं है, डाला नहीं है फ़ोन में, एकदम फ़ोन रॉ है। तो चलते हैं एक बार स्टोरेज में और देख लेते हैं कि आउट ऑफ 128 GB हम लोगों को कितना स्टोरेज जो है देखने को मिल जाता है। तो सर्च कर लेते हैं, तो हम लोगों को 1.5.1 GB जो है देखने को मिल जाता है। आप अगर जी ऐप्स मतलब अगर आप अपना जीमेल अकाउंट नहीं ऐड करेंगे तो आपको 400-500 MB का जो है कम बेसी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे 22.8 GB जो है यूज्ड है आउट ऑफ 128 GB। तो सोचिए कि कितना ज़्यादा बल्कि जो है एंड्रॉयड होता जा रहा है। एंड्रॉयड 10 के साथ में हम लोगों को ये डिवाइस मिल जाता है, आपको later part of the video में कंफर्म कर दूंगा। और ये लोग इतना सारा हैवी बना देते हैं ना इसको, मतलब इतना सारा एनिमेशन डाल देता है, मतलब एंड्रॉयड 10 तो हैवी है ही, ऊपर से samsung अपना UI भी उसके ऊपर से डाल देता है। तो एक बार रैम चेक कर लेते हैं हम लोग, रैम हम लोगों को कितना मिल जाता है 6 GB में। तो 2.9 GB जो है रैम अवेलेबल है ओनली। मतलब सोचिए कि 50% जो रैम है सिस्टम ऑलरेडी यूज़ कर ले रहा है और अभी तक मैंने कोई भी फेसबुक ये सारे ऐप्स नहीं डाले। ये सारे ऐप्स जब डालूंगा तो रैम और कम हो जाएगा क्योंकि वो बैकग्राउंड में चलते रहेंगे, क्योंकि पूरी तरीके से बंद करने का कोई भी तरीका नहीं होता है। ऐप्स जैसे आप जितना ऐप्स डालिएगा वो कुछ ना कुछ जो है रैम बैकग्राउंड में लेते जाएंगे। और सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में देख लेते हैं, एंड्रॉइड वर्जन 10 के साथ में हम लोगों को आता है जैसे ये लोग क्लेम कर रहे थे, और वन UI जो है 2.1 हम लोगों को वर्जन यहाँ पे देखने को मिलता है। और Android security patch level 1 अगस्त 2020 ये लेटेस्ट है आज के डेट में, इससे ज़्यादा लेटेस्ट अभी नहीं देखने को मिलेगा। सितंबर का अभी तक यहाँ पे नहीं आया है अपडेट, इसका मतलब। और चलिए आगे बढ़ते हैं, कैमरा में हम लोग जाते हैं और ये ग्रिड जो है इतना बड़ा बड़ा आइकन्स आ रहा है, इसको ऑब्वियसली आप छोटा कर सकते हैं, नॉर्मली काफ़ी बड़ा रहता है, देखने में अच्छा नहीं लगता है। तो कैमरा ओपन कर लेते हैं। कैमरा में हम लोगों को सबसे पहली बात तो ये जो सिंगल टेक वाला फीचर है इन लोगों ने दिया, बहुत ही अच्छी बात है। और आपको बताना चाहता हूँ कि कैमरा आप जब भी ओपन करिएगा आपका जो ब्राइटनेस लेवल है स्क्रीन का वो हमेशा फुल हो जाएगा। इसको ठीक करने का कोई भी तरीका नहीं है। आप चाहें तो कैमरा ओपन करने के बाद ब्राइटनेस कम कर सकते हैं, लेकिन जब आप इसको कैमरा आपको ऑफ करिएगा ऑन करिएगा तो फिर से ब्राइटनेस तेज हो जाएगा, जो मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे फोटो, वीडियो और मोर जैसे स्लाइड करके आता है, इसको आप एडिट कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, आप बस सीधे क्लिक करके स्वाइप करिए, आप कोई भी मोड जो है यहाँ पे ऐड कर सकते हैं राइट साइड अपने स्क्रीन में, और यहाँ पे ऐसे अपने जो है ऐड और एडिट कर सकते हैं सारी चीज़ें। अब देखिए आपको दिखाता हूँ, देखिए ब्राइटनेस मैं कम कर रहा हूँ तो ब्राइटनेस तो कम हो गया, लेकिन अब जब मैं इसको बंद करूँगा और फिर जब ऑन करूँगा तो ब्राइटनेस फिर से उतना ही हो जाता है। और आपको बता दूँ इसमें हम लोगों को pro, panorama, food, night, macro, live focus, hyperlapse, super slomo और स्लोमो, ये सारे हम लोगों को ऑप्शन फीचर्स जो है मिल जाते हैं, कैमरा फीचर्स।
बिक्सबी विजन और AR zone का सपोर्ट भी मिल जाता है। और चलिए हम लोग एक बार फ्रंट कैमरा में चलते हैं। और फ्रंट कैमरा में भी हम लोग को सिंगल टिक का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और हम लोग को ग्रुप मतलब एक इसमें अलग से कोई सेंसर दिया हुआ है नहीं, लेकिन तब भी यहाँ पे एक वाइड एंगल का थ्रू आपका जो फ़ोन के साथ में मतलब थ्रू आपका जो सॉफ्टवेयर जो है एक वाइड एंगल का भी देखने को मिल जाता है। और रेशियो तो ऑब्वियसली आप चेंज कर सकते हैं ही। और फिल्टर्स जो है इनबिल्ट फिल्टर्स हम लोगों को मिल जाते हैं। ये देखिए फिल्टर्स जो है हम लोगों का यहीं से आप स्वाइप करके चेंज कर सकते हैं। माई फिल्टर्स ब्यूटी मोड भी इसमें हम लोगों का अवेलेबल है, जिसमें आप क्लिक कर सकते हैं। और चलते हैं बैक कैमरा की ओर, एक बार सेटिंग्स पे चलते हैं। और यहाँ पे हम लोगों को मोशन फोटो और ये सारे फीचर्स जो है samsung के स्टैंडर्ड फीचर्स अवेलेबल है। सीन ऑप्टिमाइजर मिल जाता है, शॉर्ट सजेशंस मिल जाता है, स्कैन QR codes inbuilt आपको बारकोड स्कैनर मिल जाता है, swipe shutter button to edge इसको हम लोग चेंज कर सकते हैं, सेव ऑप्शंस मिल जाता है। सेव ऑप्शंस में एक बार चलते हैं। हाँ, यहाँ पे हम लोग HEIF जो कि रॉ और फोटोज होते हैं वो आपको हम यहाँ पे मिल जाते हैं, जिसको आप लेटर अपनी PC में डाल के एडिट कर सकते हैं। वीडियो स्टेबलाइजेशन ऑन ऑफ कर सकते हैं, ऑटो HDR मिल जाता है, pictures as previewed, location tags है, shooting method, settings to keep, तो सब कुछ कस्टमाइजेबल है। बहुत सारे चीज़ यहाँ पे, बहुत सारे फीचर्स और ऑप्शंस जो है पिक करने का वाटरमार्क हम लोगों को मिल जाता है, सब अवेलेबल है। सिर्फ वो ब्राइटनेस कंट्रोल को छोड़ के वो ब्राइटनेस जो है वो फुल होगा ही होगा और आपके आँख पे उसको ढालेगा ही ढालेगा, तो उसको चेंज करने का कोई तरीका नहीं है। और एक बार देख लेते हैं कि हम लोग का जो वीडियो रिकॉर्डिंग है रियर का और फ्रंट का, यहाँ पे देखिए Resolution जो है 16:9 पे किया हुआ है और फुल HD जो है इस पर नॉर्मली किया है। लेकिन आपको बताना चाहता हूँ कि 4K कोई दिक्कत नहीं कर सकते हैं, 4K में आपको स्टेबलाइजेशन में मिल जाएगा, which is electronic image stabilization. और एक बार फ्रंट वीडियो में आपको दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पे 4K का सपोर्ट जो है अवेलेबल है। तो 4K recording front और बैक दोनों आप कर सकते हैं, जो कि अच्छी बात है। और इसके कैमरास काफ़ी अच्छे हैं, दिए भी हैं, जो कि अपने फुल रिव्यू में बात भी करूँगा। बात कर लेते हैं कुछ और फीचर्स के बारे में। आपको बताना चाहता हूँ कि डुअल वोल्टी सपोर्ट के साथ में आता है, दोनों सिम में आप साथ एक साथ यूज़ कर सकते हैं। और ये प्रोसेसर जो है स्नैपड्रैगन 730G के साथ में आता है, which is an octa core processor. So guys इस वीडियो के लिए इतना ही, और thank you guys देखने के लिए। और कोई भी क्वेश्चन हो, कुछ भी हो, आप कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए, मैं आपको 12 to 24 hours में रिप्लाई कर दूंगा। कोई भी शिकायत हो, वीडियो कैसे लगी नहीं लगी, कुछ भी आपको हो, आप कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ना बहुत ही अच्छा लगता है। और thank you guys देखने के लिए। नाम है राहुल।